हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Highway classes पर। तो दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ में जो प्रमुख वैज्ञानिक हैं और जो उनसे संबंधित खोज हैं उसे बहुत ही महत्वपूर्ण जो है टॉपिक आपको पढ़ाने जा रहे हैं। आपके जो भी एग्जाम लगे हों आप उसमें बेचिंत हो जाइए, जिसमें यहाँ से क्वेश्चन तो बनना ही बनना है, ठीक है। और विद pyq क्वेश्चंस भी हैं, इसमें लगभग थर्टी फाइव क्वेश्चन हमने लिए हुए हैं इसमें प्रैक्टिस में, ठीक है। तो जितना भी टाइम लगे तो आप देख लेना, बहुत ही कम टाइम लगेगा, लगभग वही तीस पैंतीस टाइम जाएगा I guess, ठीक है। तो उसमें हम लोग जो जो scientist हैं उनका डिटेल हम लोग जो है पढ़ लेंगे, कौन से किस देश से आ रहे हैं, इन, इनका क्या नाम है और इन्होंने क्या खोज की है, इनको क्या मिला हुआ है, ये सारी बातें आप पढ़ लेंगे। आपका जो भी एग्जाम लगा हो, रेलवे का हो, NTPC technician, railway group D, RPF, SI constable, police, teacher और अदर जितने भी एग्जाम हैं आप उसमें बेचिंत हो जाइए, जहाँ से साइंस पूछी जा रही है। तो ये topic wise science है, आप लोगों को यहाँ से पढ़ने को मिल जाएगी Highway classes में। टॉपिक होगा उसमें pyq जो क्वेश्चन होंगे वो भी रहेंगे, ठीक है। तो जब भी खाली टाइम हो तो आप उस इस लेक्चर को सेव करके और आराम से देखिएगा, ठीक है जी। तो चलिए हम लोग जो है स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। तो सबसे पहले जो वैज्ञानिक हैं जिनका नाम है कॉपरनिकस। तो ध्यान दें, जो कॉपरनिकस जो हैं ये सबसे पहले व्यक्ति हैं। इनका जन्म आपको ये ध्यान नहीं रखना है क्योंकि ये बहुत ही डिटेल हो जाएगा, आप बस ये ध्यान रख लें। ये पोलैंड के, ये कभी को पूछ लिया जाता है, ये पोलैंड के खगोल शास्त्री थे, ठीक है, कॉपरनिकस, जिन्होंने सबसे पहले बताया कि पृथ्वी स्थिर नहीं है और सूर्य के चारों ओर घूमती है, कॉपरनिकस ने, ठीक है। पृथ्वी स्थिर नहीं है और सूर्य के चारों ओर घूमती है, ठीक है, ये इन्होंने बताया था। यानी कि ये कौन थे? ये खगोल शास्त्री थे, पोलैंड के निवासी थे, ठीक है। Madam Curie, madam Marie Curie, तो इनका ये भी आपको ध्यान नहीं रखना है, ये भी पोलैंड की वैज्ञानिक थीं, बाद में इन्होंने फ्रांस की नागरिकता ग्रहण कर ली। इन्होंने रेडियम की खोज की, वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट, रेडियम की खोज की। इन्हें दो बार 1903 और 1911 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार, ध्यान रखना है, ये तो आपको ध्यान रखनी है ये वाली डेट, ठीक है। 1903 और 1911 में आपको ये भी पूछ सकता है दिए गए ऑप्शन में से मैडम क्यूरी को दो बार नोबेल पुरस्कार मिला हुआ है, कब? 1903 में और 1911 में, ठीक है, मैडम क्यूरी को। जॉन डाल्टन, इनको भी नाम सभी लोग जानते हैं, ये ब्रिटिश वैज्ञानिक थे जिन्होंने परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किया और गणित अनुपात का नियम भी इन्होंने प्रतिपादन किया था। सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ से आपसे पूछा जाएगा, परमाणु का सिद्धांत किसने किया था? तो जॉन डाल्टन ने दिया था परमाणु का सिद्धांत, ठीक है। अगला हेनरी बेकुरल, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे, इन्होंने रेडियो एक्टिविटी की खोज की। तो ध्यान रखना है, आप रेडियो एक्टिविटी में मैडम क्यूरी में गड़बड़ कर लेंगे। तो हेनरी बेकुरल ने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी तथा गामा किरणों की खोज की थी, ये भी ध्यान रखना है, गामा किरणों की भी खोज की थी। वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर आप डाल के और लिख लेना है गामा किरणों की खोज। नील बोहर, आपने इनका मॉडल तो पढ़ा ही होगा, ये डेनमार्क के वैज्ञानिक थे जिन्होंने परमाणु की संरचना का मॉडल प्रतिपादन किया था। परमाणु की संरचना वेरी इंपॉर्टेंट, आप उनको केमिस्ट्री में पढ़ते होंगे। परमाणु की संरचना का मॉडल प्रतिपादन किया था। इन्हें 1922 में नोबेल पुरस्कार मिला था। ये आप ध्यान रखना चाहें तो रख सकते हैं, 1922 में, यानी कि नील बोहर को 1922 में नोबेल पुरस्कार मिला था और परमाणु की संरचना का प्रतिपादन इन्होंने किया था। हेनरी कैवेंडिश, तो इनका भी नाम आप एक बात के लिए जानते हैं, हाइड्रोजन तत्व। हाइड्रोजन तत्व के रूप में इन्होंने खोज की थी हेनरी कैवेंडिश। मोस्ट इंपॉर्टेंट डाल के लिख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट डाल के आप लिख लेना। तो पूछा जाता है हाइड्रोजन की खोज किसने की थी, तो हेनरी कैवेंडिश ने की थी। जो ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा अवेलेबल कोई चीज़ है वो हाइड्रोजन है, फिर हीलियम है। तो ट्रेन आ गई दोस्तों, अपने क्वार्टर के पास से निकल रही है ट्रेन, तो थोड़ी सी आवाज़ आएगी दो एक सेकंड के लिए, दो तीन सेकंड, चार सेकंड, पाँच सेकंड के लिए, छः सेकंड, सात सेकंड, आठ सेकंड के लिए, ठीक है। तो अगला नाम है जेम्स चैडविक। तो भैया इनका भी नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ब्रिटिश वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1932 ईस्वी में परमाणु की रचना में विद्युत आवेश रहित परमाणु कण न्यूट्रॉन की खोज की थी। ये तो कितनी बार पूछा जाता जाता है, ये तो पूछ पूछ के लोग परेशान हो गए। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, तो जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। अगला है W C Roentgen, very important, इन्होंने एक्स रे की खोज की थी रोंटजन ने। सबसे इंपॉर्टेंट डाल के लिखिए, वेरी इंपॉर्टेंट, जो इंपॉर्टेंट है वो वेरी इंपॉर्टेंट ही है, तो ध्यान रखना। एक्स रे की खोज किसने की थी, तो रोंटजन, डब्ल्यू सी रोंटजन ने की थी। इन्होंने एक्स किरणों की खोज की थी, रोंटजन रेंज भी कहते हैं एक्स किरणों को, इसीलिए। रॉबर्ट हुक, भैया कोशिका के लिए यही जाने जाते हैं रॉबर्ट हुक, सोलह सौ पैंतीस सत्रह सौ तीन में इन्होंने सर्वप्रथम मृत मृत पादप ऊतक कोशिका देखी। सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में इन्होंने सेल्स की संज्ञा दी। इन्होंने पदार्थों की प्रत्यास्था का भी अध्ययन किया। अब आप ये बताइए, इन्होंने मृत पादप ऊतिका यानी कि मृत कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने, ठीक है। अब बताइए किसमें की थी, किसमें इन्होंने की थी, और जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, ये भी आप लिख जो है कमेंट में लिखिए। देखिए कमेंट में आप लिखेंगे, अगर आपको नहीं पता है, अगर आपने कमेंट में लिख दिया तो आप सर्च करके लिखोगे, और जब लिख दिया तो समझ लो आपको याद हो गया, ठीक है। जो हम जो हम पूछे हैं उसको कमेंट में ज़रूर लिखो। अर्नेस्ट रदरफोर्ड, तो रदरफोर्ड के नाम से आप जरूर जानते होंगे, ये स्कॉटलैंड के वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1911 में परमाणु के नाभिक की खोज की थी। वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये भी है क्वेश्चन, ये सब जो हम पढ़ रहे हैं ये इंपॉर्टेंट ही दोस्त। तो परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड के नाम से आप जानते हैं, ठीक है। तो रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज की थी, ये तो बच्चा बच्चा को पता है। विलियम हार्वे, तो विलियम हार्वे ये ब्रिटिश वैज्ञानिक थे जिन्होंने रक्त परिवहन की खोज की। बायोलॉजी में आप पढ़ेंगे इनको, विलियम हार्वे को रक्त परिवहन की, रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी? तो विलियम हार्वे ने की थी। तथा कार्यकी एवं भ्रूणकी का भी प्रयोगात्मक अध्ययन किया था। लेकिन आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? William Harvey. Edward Jenner, तो चेचक के यानी कि सबसे पहले टीके की खोज इन्होंने की थी। ये इंग्लिश डॉक्टर थे जिन्होंने चेचक के टीके की खोज की थी, एडवर्ड जेनर। जोसेफ लिस्टर, तो ध्यान रखना एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात इन्होंने किया था लिस्टर ने। तो भैया एंटीसेप्टिक सर्जरी आ जाए तो आप लिस्टर ध्यान रखना, लिस्टर। तो सर्जरी करोगे तो आपको लिस्टर की जरूरत पड़ेगी। जोसेफ प्रिस्टले, भैया ऑक्सीजन की खोज ही इन्होंने की थी, ऑक्सीजन की खोज की थी और गैसों के एकत्र करने की विधि का विकास किया। लेकिन आपसे ये भी पूछा जाएगा बस ऑक्सीजन की खोज किसने की थी, प्रिस्टले ध्यान रखना, ये ब्रिटिश ब्रिटिश वैज्ञानिक थे, ठीक है। जितना इंपॉर्टेंट बता दें तो वो वेरी इंपॉर्टेंट है। फिलहाल इस साइड में सब इंपॉर्टेंट ही है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, तो आपने फ्लेमिंग के हाथ का नियम भी आपने सुना होगा उधर। ये ब्रिटिश बैक्टीरियोलॉजिस्ट थे जिन्होंने लाइसोजाइम, भैया अपने जो लार होता है उसमें लाइसोजाइम पाया जाता है, आँख से भी निकलता है लाइसोजाइम और पेनिसिलिन, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पूछा जाएगा पेनिसिलिन की खोज किसने की थी, तो फ्लेमिंग ने की थी, ध्यान रखना। पेनिसिलिन और लाइसोजाइम दोनों की खोज जो है फ्लेमिंग ने की थी। गैलीलियो, भैया दूरबीन का आविष्कार के लिए नहीं जाना जाता है गैलीलियो, ये इटली के थे और इन्होंने टेलीस्कोप का निर्माण किया था और कॉपरनिकस की थ्योरी को समर्थन दिया। गति के जड़त्व का नियम का प्रतिपादन किया। भैया जो गति का जो आप नियम पढ़ते हैं, तीन सूत्र पढ़ते हैं, उसमें एक जड़त्व का नियम भी होता है, तो जड़त्व के नियम का प्रतिपादन इन्होंने किया था। साथ साथ में इन्होंने टेलीस्कोप का भी जो है प्रयोग किया जाता है। कहा जाता है जब कॉपरनिकस ने कहा कि पृथ्वी गोल है तो उस समय की बात रही होगी, तो जो पृथ्वी गोल है, जब कॉपरनिकस ने ऐसा कहा तो जो ऐसा सुनने में आता है तो कि जो वहाँ के जो स्थानीय निवासी थे तो उन्होंने कहा कि भैया अगर पृथ्वी गोल है तो हम गिर नहीं पड़ेंगे, हम उसमें से सरक नहीं जाएंगे। तो ऐसा, और इन्होंने कहा पृथ्वी चक्कर लगा रही है, घूम रही है, तो इन्होंने कहा हम नहीं घूम रहे हैं, <laughs> मतलब जो यहाँ के गांव के थे। तो इन्हें कॉपरनिकस को पकड़ के एक बीच चौराहे पर फांसी से टांग दिया गया। क्या हमको बेवकूफ़ बना रहे हो भैया, पृथ्वी गोल बता रहे हो, वो भी चल रही है, तो हम गिर नहीं गए। तो ये ये कॉपरनिकस इस बात को समझा नहीं पाए, बस उन्हें पता चल गया था कि आभास हो गया था। ये गैलीलियो बड़ा होशियार था, इन्होंने कहा भैया एक तो टंग चुका है, अगर आपने कहा कॉपरनिकस की थ्योरी का समर्थन किया तो दूसरा नंबर आपका होगा। इसीलिए इसने टेलीस्कोप की जो है खोज की और टेलीस्कोप बनाया और फिर लोगों को बुलाया कि देखो भैया पृथ्वी कैसी है, गोल है। तब लाकर लोगों को पता चला कि यार है तो गोल। तो यार फिर वही चीज़ कहा कि हमसे तो गलती हो गई, तो फिर इसका चौराहे पर पुतला बनवाया, हार चढ़वाया और इसका जय जयकार किया। तो ये सिस्टम रहा भैया, ठीक है जी। अगला अगला है रॉबर्ट डार्विन। तो रॉबर्ट डार्विन का ध्यान रखना, विकास का सिद्धांत किसने दिया, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। विकास का सिद्धांत ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है भैया रॉबर्ट डार्विन ने विकास का सिद्धांत दिया था। प्रकृति वर्ण यानी कि नेचुरल सिलेक्शन का नियम इस इनके द्वारा ही प्रतिपादन किया था। नेचुरल सिलेक्शन यानी कि प्राकृतिक वर्ण। और इनकी पुस्तक है, ये ब्रिटिश वैज्ञानिक थे, इनकी पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में विकास का सिद्धांत देखने को मिलता है। इनकी पुस्तक भी ध्यान रखना, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी पुस्तक है, रॉबर्ट जो है डार्विन की पुस्तक है, विकास का सिद्धांत इन्होंने दिया था। और नेचुरल सिलेक्शन यानी कि प्राकृतिक वर्ण का नियम इनके द्वारा ही प्रतिपादन किया था। अल्बर्ट आइंस्टीन सब लोग जानते हैं, ई बराबर एम सी स्क्वायर का फार्मूला इनका ही है। ये यहूदी मूल के जर्मनी वैज्ञानिक थे, बाद में अमेरिका में जाकर बस गए। इन्होंने 1933 में सापेक्षिक सिद्धांत दिया, ई बराबर एम सी स्क्वायर, ये तो आप सभी जानते हैं, का प्रतिपादन किया। इन्होंने प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या भी की, जिसके लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया था। तो ध्यान रखना है, ई बराबर एम सी स्क्वायर के लिए जो है नहीं मिला, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या करने के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। पूछा जाता है कि अल्बर्ट आइंस्टीन को जो है नोबेल पुरस्कार किसके लिए मिला था, तो प्रकाश, कई ऑप्शन होंगे, उसमें होगा प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए इन्हें दिया गया था। तो आप ये चीज़ ध्यान रखना। अगला है बीरबल साहनी। तो प्रसिद्ध वनस्पति विज्ञानी, इन्होंने अपनी विस्तृत अनुसंधान क्षेत्र के अंतर्गत फर्नों की सजातीयता और संरचना पर निर्णायक खोज की थी। तो बीरबल साहनी का नाम आ जाए तो फर्नों की सजा सजातीयता का आप ध्यान रखना है, ठीक है। मेघनाथ साहा, तो ध्यान रखना है मेघनाथ साहा में आप ध्यान रखना है तापीय आयनन सिद्धांत एवं थर्मोडायनेमिक्स, तापीय आयनन सिद्धांत एवं थर्मोडायनेमिक्स में इनका महत्वपूर्ण अनुसंधान था और उनकी अनुपम कृति the history of Hindu science, ये जो इनकी पुस्तक का नाम है the history of Hindu science, ये भी आप ध्यान रखना। और ये विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक मात्र तीस वर्ष की आयु में इलाहाबाद विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर नियुक्त हुए थे। तापीय आयनन सिद्धांत एवं थर्मोडायनेमिक्स में इनका महत्वपूर्ण है मेघनाथ साहा का। और मेघनाथ साहा की पुस्तक ध्यान रखना the history of Hindu science.
अगला है चंद्रशेखर वेंकट रमन, तो इनका भी नाम आप जानते होंगे, रमन प्रभाव के लिए, वेरी इंपॉर्टेंट, रमन प्रभाव के लिए 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था, उन्हें प्राप्त हुआ। उनके द्वारा रमन प्रभाव 28 फरवरी को आविष्कृत हुआ था, जिसके महत्व को देखते हुए प्रतिवर्ष 28 फरवरी को भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। उन्नीस सौ चौवन में उन्हें भारत रत्न दिया गया और उन्नीस सौ अट्ठावन में लेनिन शांति पुरस्कार सम्मानित से विभूषित किया गया। तो ध्यान रखना है आप सभी लोगों को, अगर इनको पूछा जाए किस क्षेत्र में बहुत भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला, 1930 में 28 फरवरी को ही इनके जो है सम्मान के लिए हम लोग भारतीय विज्ञान दिवस मनाते हैं। उन्नीस सौ चौवन में इन्हें भारत रत्न मिला। अगला आर्यभट्ट, तो भैया अगला नाम है आर्यभट्ट का, तो इन्हें सभी जानते हैं भैया शून्य की खोज के लिए। तो प्राचीन भारत में प्रसिद्ध खगोल एवं गणितज्ञ थे, जिनकी रचना आर्यभट्टी कहलाती है, जिन्होंने गणित एवं खगोल में कई महत्वपूर्ण कार्य किए। सबसे पहले इन्होंने बताया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है। तो भैया पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है, तो ये इन्होंने आर्यभट्ट ने बताया था। जगदीश चंद्र बोस यानी कि प्रसिद्ध भौतिकी वैज्ञानिक, जिन्होंने मार्कोनी से भी पहले बेतार प्रणाली का प्रदर्शन किया, उन्होंने वनस्पति की संवेदनशीलता पर अनेक आश्चर्यजनक प्रदर्शन किए। उन्होंने बोस इंस्टीट्यूट की स्थापना की थी। इन्होंने क्रेस्कोग्राफ नामक यंत्र का भी आविष्कार किया था। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्रेस्कोग्राफ, क्रेस्कोग्राफ का संबंध किससे है, तो जगदीश चंद्र बोस से है क्रेस्कोग्राफ, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना महत्वपूर्ण है। अगला है डॉक्टर सलीम अली, ये भी इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर सलीम अली, इनको बस एक ही नाम से जाना जाता है, बर्ड्स मैन ऑफ इंडिया। तो पद्म विभूषण से सम्मानित हैं और वन्य प्राणी संरक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एक ही क्वेश्चन इनसे बनेगा कि बर्ड्स मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं, तो डॉक्टर सलीम अली। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, तो ध्यान रखना है भारत में 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष होमी जहांगीर भाभा थे। वे परमाणु अनुसंधान केंद्र, बाद में भाभा अनुसंधान केंद्र के संस्थापक थे। वे संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा आयोजित प्रथम परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण प्रयोग अधिवेशन के भी अध्यक्ष रहे हैं। Tata institute of fundamental research के भी पहले अध्यक्ष रहे हैं। तो 1948 में ध्यान रखना है गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष जो है होमी जहांगीर भाभा थे और वे बाद में परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि भाभा अनुसंधान केंद्र के संस्थापक भी रहे हैं। तो ये ध्यान रखना इनका नाम।
अगला है सतीश धवन, तो ये भी इम्पोर्टेंट नाम है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो बंगलोर में स्थित है के भूतपूर्व अध्यक्ष थे। इनके अथक प्रयास से आर्यभट्ट, रोहिणी तथा एप्पल जैसे उपग्रह अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किए गए। इन्होंने सुर सोनिक एवं ट्रांसोनिक विंड टनल के निर्माण में योगदान दिया है। तो ये ध्यान रखना, ये भी पूछा जाता है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। तो विक्रम साराभाई सुप्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक विक्रम साराभाई परमाणु ऊर्जा आयोग एवं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष भी रहे हैं। और physical research laboratory Ahmedabad Ahmedabad और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की स्थापना इनके अहम योगदान रहा है। ठीक है, तो सुप्रसिद्ध है भारतीय वैज्ञानिक विक्रम साराभाई जो है परमाणु ऊर्जा आयोग एवं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान के अध्यक्ष भी रहे हैं। ठीक है, ये इनका भी नाम आ जाता है इसमें। अगला है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, तो बस दो ही चार बचे हुए हैं वैज्ञानिक, फिर हम लोग क्वेश्चन करते हैं। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर भारतीय मूल के इस वैज्ञानिक ने तारों के संबंध में अनेक उल्लेखनीय अनुसंधान किए हैं। उन्नीस सौ तिरासी में इन्हें विलियम फाउलर के साथ में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया था संयुक्त रूप से। ठीक है, सूर्य के द्रव्यमान के दशमलव एक दशमलव चार गुने द्रव्यमान को चंद्रशेखर सीमा, वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप समझिए, यही क्वेश्चन बनेगा आपसे चंद्रशेखर सीमा से। तो चंद्रशेखर सीमा क्या है? तो सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चार गुने द्रव्यमान को चंद्रशेखर सीमा कहते हैं, ये आप ध्यान रखना है। हरगोविंद खुराना, तो ध्यान रखना, इन्होंने अनु अनुवांशिकी में प्रोटीन संश्लेषण पर अत्यंत उल्लेखनीय अनुसंधान किए हैं और अनुवांशिकी कोड की खोज की है, ये आप ध्यान रखना। अनुवांशिकी कोड की खोज किसने की? अरविंद खुराना ने। उन्नीस सौ अड़सठ में इन्हें अपने अमेरिकी सहकर्मियों के साथ में चिकित्सा विज्ञान का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ठीक है, तो आ जाइए क्वेश्चन पर। अब हम लोग ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन हैं वो हम लोग लगा लेते हैं। सबसे पहले तो ध्यान देना, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की? तो वेरी इंपॉर्टेंट, रेडियो एक्टिविटी की खोज आप सभी लोग जानते हो किसने की है, गड़बड़ मत कर देना, हेनरी बेकरेल ने की है। एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात तो हमने सभी आपको बताया था लिस्टर, तो लिस्टर ने की है एंटीसेप्टिक। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तीन, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो होमी जहांगीर बाबा। तो भैया चंद्रशेखर थे नहीं, सीवी रमन थे नहीं, हरगोविंद खुराना का संबंधित थे नहीं। ई बराबर एम सी स्क्वायर का प्रतिपादन किसने किया? अल्बर्ट आइंस्टीन। ठीक है, अगला, सापेक्षिकता का सिद्धांत किसने किया? भैया आइंस्टीन ने सापेक्षिकता का सिद्धांत दिया था, आइंस्टीन ने ई बराबर एम सी स्क्वायर भी दिया था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान कहाँ, इसरो कहाँ स्थित है? भैया इसरो बेंगलोर में स्थित है, जिसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। ठीक है, बेंगलोर में।
अगला, चंद्रशेखर वेंकट रमन रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था भैया? 1930 में मिला था। उन्नीस सौ चौवन में क्या मिला था ये भी आप बताइए। परमाणु परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? तो भैया जो परमाणु के जो नाभिक की खोज है हम सभी लोग जानते हैं किसने की थी, रदरफोर्ड ने की थी भैया जो है नाभिक की खोज, ये आप ध्यान रखना है, ठीक है, और कुछ मत लगा देना। अगला, सूर्य के द्रव्यमान के एक दशमलव चार गुने द्रव्यमान को क्या कहा जाता है? तो चंद्रशेखर सीमा कहा जाती है, अभी हम लोग पढ़ा। कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? तो हमने बताया था, ये आप ध्यान रखना है, कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? जगदीश चंद्र बोस ने की थी भैया। The history of Hindu science किसकी अनुपम कृति है? तो the history of Hindu science अभी हमने आपको बताया था, ये भी आपको ध्यान रखना है किसकी है, मेघनाथ शाह की है, मेघनाथ शाह की है, ठीक है। अगला सवाल बारह नंबर, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? सबसे इंपॉर्टेंट है एडवर्ड जेनर। तो सब हम सभी लोग जानते हैं एडवर्ड जेनर ने ही चेचक के टीके की खोज की थी। किसने बताया पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? तो हम सभी लोग जानते हैं, अभी हमने क्वेश्चन पीछे क्या पढ़ा था, आर्यभट्ट ने बताया था जो है पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है, आर्यभट्ट ने बताया था। अगला है न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? भैया सभी लोग जानते हैं जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो परमाणु के सिद्धांत का हमने अभी क्या बताया था इंपॉर्टेंट, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जॉन डाल्टन ने किया था। अगला सोलह number, the origin of species किसकी कृति है? द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, तो हमने क्या बताया था, Charles Darwin. The origin of species किसकी कृति है? Charles Darwin. और इनका कौन सा सिद्धांत है वो भी आप बता दीजिए कमेंट में। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाते हैं? अट्ठाईस फरवरी को मनाते हैं। कब मनाते हैं? अट्ठाईस फरवरी को। किसके सम्मान में मनाते हैं ये भी आप बताएं। अठारह, हाइड्रोजन का तत्व के रूप में खोज किसने की थी? तो वेरी इंपॉर्टेंट हेनरी कैवेंडिश ने। रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? ये भी आपको हमने बताया था विलियम हार्वे ने। एक्सरे की खोज किसने की थी? ये भी हमने बताया था डब्ल्यू सी रोंटजन ने की थी एक्सरे की खोज। अगला है गति के जड़त्व को नियम किसने प्रतिपादन किया था? तो गति के जो जड़त्व का नियम है हम सभी लोग अपन अभी आपको बताया था, क्या बताया था? तो आप सभी लोगों को ध्यान रखना है भैया, इक्कीस का राइट आंसर होगा बी, गैलीलियो। गति के नियम किसने दिए थे? तो आइए बताइए गति के नियम किसने दिए होंगे भैया? एक ही नाम आ सकता है वो है न्यूटन। गति के नियम तो कितने होते हैं आप ये बता दीजिए कमेंट बॉक्स में गति के नियम। भारत का batsman of India doctor Salim Ali अभी बताया। अनुवांशिक कोड की खोज किसने की थी? अनुवांशिक कोड अभी हमने आपको पीछे क्या पढ़ाया था, डॉक्टर हरविंद खुराना, अनुवांशिकी कोड की खोज।
अगला, टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? इसकी तो कहानी अभी हमने आपको पीछे पढ़ाई थी, गैलीलियो। 25 का राइट आंसर होगा डी। लाइसोसोम की खोज किसने की थी भैया बताओ? लाइसोसोम और एक और खोज थी, अभी हमने क्या बताया था आपको, लाइसोसोम। तो इसका 26 का राइट आंसर होगा विलियम हार्वे। रक्त परिसंचरण बताया था, रक्त परिवहन की और लाइसोसोम की खोज। अगला है प्रकृति चयन का सिद्धांत। तो प्रकृति चयन का सिद्धांत किसने दिया था? तो राइट आंसर होगा डार्विन ने दिया था। लाइकेन की खोज किसने की थी? तो लाइकेन की खोज की थी तुलासने ने। ये अब आपको नहीं पढ़ाया था तो ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन आ गया। अगला, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? तो जीवाणु का पता किसने लगाया था भैया बता दीजिए, ये क्वेश्चन भी इसमें नहीं था शायद। तो ल्यूवेन हॉक, ल्यूवेन हॉक ने पेनिसिलिन की खोज किसने की थी भैया? पेनिसिलिन तो बढ़ाया था, तो इसका तीस का राइट आंसर होगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। इकतीस, कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था भैया? रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में क्या पढ़ाया था? रॉबर्ट मृत कोशिका की खोज की थी, किसमें? अब वो हमको बताना है किसमें की थी। इंसुलिन की खोज किसने की थी भैया? इंसुलिन की खोज आप बता दीजिए, इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर क्या होगा? बैटिंग एवं बेस्ट, वेरी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो भैया ये सभी लोगों को पता है न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी भैया बताइए, जेम्स चैडविक ने की थी न्यूट्रॉन की खोज। अगला है रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो भैया रेबीज के टीके की मोस्ट इंपॉर्टेंट लुईस पास्चर, जाने कितनी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। प्राकृतिक वर्ण यानी कि नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसने दिया था? तो अभी हमने पीछे भी बताया था इसको शायद, तो इसका राइट आंसर होगा चार्ल्स डार्विन ने बताया था। हम्म, तो ये थे आपके 35 क्वेश्चन। तो आपको दोस्तों कैसे लगे ये 35 क्वेश्चन? और आपको टाइम जो हमने सोचा था उसे बहुत ही कम लगा, 23 मिनट में लगा पूरा। हमने डिटेल में थ्योरी भी पढ़ ली और इसके 35 क्वेश्चन लगाइए। सोचिए 35 क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको 35 मिनट लगेगा। ये टाइम क्यों कम लग रहा है? टाइम इसलिए कम लग रहा है क्योंकि लाइव सेशन नहीं है। अगर ये लाइव होता तो हम कमेंट पढ़ते लोगों के, क्या क्या आंसर दिया वो देखते, फिर उनकी बातें हम बताते आपको, फिर उनसे रिलेटेड हम आपसे थोड़ी हंसी मजाक करते, तो फिर उसमें थोड़ा फिर टाइम जाता है। क्योंकि यहाँ पर तो ऐसा हो नहीं रहा है और यहाँ पर सीधे पढ़ाई हो रही है तो फिर टाइम नहीं जाएगा। इसीलिए ये आपको इतनी जल्दी में पैंतीस क्वेश्चन के साथ में थ्योरी भी हो गई है। सोचिए कितना अच्छा जो है सेशन रहेगा। आप आराम से पढ़िए और अपनी तैयारी करिए, बस इधर उधर ज़्यादा जो है सोच विचार मत करिए, ठीक है। धन्यवाद। आपको टॉपिक अच्छा लगा हो तो आप बता दीजिए, ऐसे ही टॉपिक आपके साथ शेयर करते रहेंगे। <coughs> जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है व्हाट्सएप चैनल का, उस पर ज्वाइन के लिए, पीडीएफ वगैरह के लिए, और जो इंस्टाग्राम का जो लिंक है उस पर जाइए और आपको जो भी क्वेश्चन पूछना है जिसमें भी डाउट हो स्क्रीनशॉट लेकर भेज दीजिए, ठीक है। यूट्यूब चैनल को अपना सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।